अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं doctor Tania. Welcome to a fresh episode of Weekend Buzz today. आज हमारे साथ टेलीविज़न प्रोग्राम में मौजूद हैं अतीकुर रहमान साहब। He is heading company for the last five years decades and is graduate from government college. उसके साथ जो है वो काम कर रहे हैं फायर फाइटिंग। मतलब फायर फाइटिंग से मुराद ये कि आजकल हम देखते हैं कि घरों के अंदर जो है वो बिला वजह आग लग जाती है और हमें उसकी कॉज़ नहीं मालूम पड़ती है। तो उस कॉज़ को हम किस तरीके से प्रिवेंट कर सकते हैं कि हमारे यहाँ पे इस तरह की सूरत हाल ना मौजूद हो, उस बारे में हम अतीकुर रहमान के साथ बात करेंगे। और उन्हीं के साथ हमारे साथ मौजूद हैं उनके बेटे फवाद बारी साहब, जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इस कंपनी के। फवाद बारी साहब जो हैं वो उनका एकेडमिक बैकग्राउंड है fire protection engineering from Canada, और वो इस वक्त एक प्रोग्राम चला रहे हैं जो सोसाइटी में अवेयरनेस देने के हवाले से कि हम किस तरीके से इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम।
Thank you so much sir, आप दोनों ने अपना कीमती वक्त दिया हमारे प्रोग्राम में आने का, और बड़े ही कम मौका मिलता है ऐसा कि फादर एंड सन जो है वो साथ आएँ और अपनी चीज़ों के बारे में बात करें। तो let's start off with Atiqur Rahman साहब।
ji
तो अतीकुर रहमान साहब, मुझे एक बात बताएं, ज़िंदगी में एक बहुत लंबी जर्नी होती है हमारी लाइफ की।
जी
मैं कल फवाद साहब से यही बात कर रही थी कि हम लोग तो बहुत सारे प्रोग्राम्स देखते हैं, हम बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर ज़िक्र करते हैं, मगर कभी भी हम डिस्कशन कर रहे होते हैं मगर उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन का जो साइन एंड सिम्टम्स है ना वो कम मिलते हैं, चाहे कोई भी शोज़ हो, कोई भी चीज़ हो।
जी
तो मैं चाह रही थी कि आज हम कुछ ऐसे मौजू को लेकर चलें जिसमें हम इम्प्लीमेंटेशन के बारे में भी बात करें अपार्ट फ्रॉम डिस्कशन।
जी जी।
तो मुझे बताएं सर कि इतना लंबा अरसा मतलब आपका रहा है, तो आपको कैसा महसूस होता है कि एक इंसान मेहनत करते हुए एक मुकाम पर पहुंचता है?
बस ये फ़ील्ड ही ऐसी थी कि इसमें तो आप हर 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 लम्हे एंजॉय किया और बहुत कुछ सीखा और सिखाया भी लोगों को।
हम्म
ये उन्नीस सौ छियासठ से इस फील्ड में हमें, और ये ये भी बताता चलूँ कि हसीन मेरी माँ का नाम है और हबीब मेरे बाप का नाम है, तो ये हसीन हबीब इस तरह बनाई है।
हम्म माशाल्लाह। अच्छा।
जी हाँ। तो मुझे दो जंगें तो याद हैं, एक तो उन्नीस सौ पैंसठ की और एक उन्नीस सौ इकहत्तर की।
हम्म हम्म
उन्नीस सौ पैंसठ की जंग में तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं हुआ था कोई अटैक हुआ जिसमें आग आग लगी हो, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में ज़रूर ऐसा हुआ कि लोगों की आंखें खुल गईं।
हम्म हम्म
यहाँ पी एस ओ पे कराची में अटैक हुआ था, मिज़ाइल अटैक।
हाँ जी।
तो वो जो जलना शुरू हुआ तो सारे टैंक जलते रहे और जो हमारा प्लान था गवर्नमेंट का ब्लैक आउट करेंगे वो ख़त्म हो गया था।
हम्म हाँ बिल्कुल।
तो वो उस वक्त फिर बिल्कुल शऊर नहीं था लोगों को में, कोई फायर फाइटिंग इक्विपमेंट नहीं था इन लोगों के पास जिससे आग बुझा सकते।
हम्म
तो इसलिए इसके बाद फिर थोड़ा सा शऊर पैदा हुआ था, लोगों को एहसास हुआ था। और मुझे याद है कि उन्नीस सौ इकहत्तर में मैं सुबह सुबह घर से निकलता था ब्लैक आउट में और रात को ब्लैक आउट में वापस जाता था गाड़ियों की बत्तियाँ बंद करके।
हम्म
यानी इतना हमारे पास रश होता था उस वक्त कि जैसे दाल आटा बिकता है ऐसे फायर एक्सटिंग्विशर बिक रहे थे।
हाँ माशाल्लाह उस टाइम पर।
तो फिर इसके बाद चलते रहे हम लोग। फिर उन्नीस सौ छियासठ में लाहौर में हमने ऑफिस ही खोला था और इसके बाद हमारी ब्रांच जो थी उन्नीस सौ अड़सठ में कराची में खुली थी।
अच्छा।
तो अच्छा उस वक्त जब हमने शुरू किया था काम तो लोगों को एहसास ही नहीं था कि फायर फाइटिंग कोई चीज़ होती है। बस जी इंश्योरेंस है हमारा, हमें ज़रूरत नहीं है। ये अल्फाज उनके होते थे जब हम जाते थे किसी के पास कि आप ये लगाएं। जैसे हमने मेहनत की, बड़े सेमिनार कराए, बड़ी एग्जीबिशंस कराई, इस मामले में लोगों को नो how दिया कि क्या इसका फ़ायदा है क्या नहीं है। मैं आपको एक थोड़ा सा चलते चलते बताता चलूँ, एक इसमें आप बीती अपनी है मेरी, यानी उन्नीस सौ सतासी में मेरे घर में एक तकरीब थी, मेरी बेटी की मंगनी की तकरीब थी। तो उसमें टेबल पे स्टोव जलाने के लिए लोग वो अपना कर रहे थे शुरू काम कि स्टोव जलाएं। तो एक साहब जो थे उन्होंने जलते हुए स्टोव में स्प्रिट डाल दी।
अच्छा।
और वो स्प्रिट जो उनके हाथ में डब्बा था स्प्रिट का, वो पूरा का पूरा मेरे कपड़ों पे आग के साथ आया। और ये फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं नीचे से ऊपर तक शोले मेरे थे। अच्छा, कपड़े भी उस ज़माने में आपका वॉश एंड पहनते थे, वो उसके होते थे टेरिडन वगैरह के, वो सारे चिपक गए थे और बहुत जल्दी आग पकड़ते थे वो। तो उन्हें आग पकड़ी और मेरे जूतों से लेकर सर तक आग ही आग थी। अच्छा, मुझे फिर अल्लाह में याद आए तो मैंने एक आयत पढ़ी, कुलना या नारू कुनी बरदम व सलामन अला इब्राहीम, कुरान शरीफ में। तो फिर ये एहसास हुआ कि तुम्हें आग तो लग गई है, बुझेगी कैसे? अब यहाँ जो मैं ऐसे मकसद आपको बताना चाह रहा हूँ तो आगाही है वो, अवेयरनेस है कि उसमें एक हमारा सेफ्टी साइन है जिसमें लिखा है कि अगर कपड़ों में आग लग जाए तो ज़मीन पर रोल करो।
हाँ जी। ज़मीन पर रोल करो।
जी हाँ, लॉट लगाओ, रोल करो। तो मुझे उसी वक्त फिर एहसास हुआ, मैंने ज़मीन पर लोट लगाई, मैं दिन सेकंड वो मेरी आग बुझ गई। लेकिन इसके बावजूद थर्टी फाइव परसेंट जो था मैं बल जल चुका था। लेकिन एनी how वो भी एक तजर्बा था। तो लोगों को मैं चाहता हूँ कि इसकी आगाही हो, ऐसे छोटे छोटे सेफ्टी साइन हैं जो अपने घरों में रखे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो इसके बाद फिर कभी कभी ऐसा भी हुआ कि मैं अपना आग लग गई, इलेक्ट्रिकल लग गई, हम घर में अपने थे, बेड पे सो रहे हैं, मालूम है कि आग लग गई फ्रिज अपना एसी में।
हाँ जी।
तो ये भी पुरानी बात है। तो उस वक्त फिर ये होता कि मैंने फ़ौरन मेन स्विच बंद किया, आग बुझ गई।
वैसे जिस तरीके से सर आजकल पावर फ्लक्चुएशन का प्रॉब्लम चल रहा है, उस तरह से जो फ्लक्चुएशंस होती हैं, वायरिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हुई हुई होती है, अर्थिंग हो जाती है, उसमें इस तरह की प्रॉब्लम्स का वाकई में देखने को सामना मिलता है हमें।
जी हाँ, एग्जैक्टली उस वक्त यही चाहिए।
और एकदम सडनली आग लगती है और वो आग एकदम फैलना शुरू हो जाती है।
क्योंकि उस वक्त जब हमने शुरू किया था काम तो उस वक्त बहुत मामूली से आते थे इक्विपमेंट्स, सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर आ गया, फोम एक्सटिंग्विशर आ गया, स्टेप पंप होते थे जिसको आ, अपना बाल्टी में रखा और साइकिल के पंप की तरह उसको चलाना शुरू कर दिया और पानी फेंकना शुरू कर दिया।
हाँ
ये तो ये पुराना था, लेकिन अब तो जदीद तरीक़ा है वो इनके पास मौजूद हैं।
बिल्कुल ये पुराना तरीका था। हम्म।
माशाअल्लाह तालीम हासिल करके आए बाहर से बहुत सारी फवाद साहब, और इन्होंने लंदन भी गए, जर्मन भी गए, अमेरिका भी गए, कनाडा भी गए, मतलब हर जगह से ने हाँ,
हाँ। नहीं तो सर बड़ी बड़ी खुशी की बात है कि आप लोग अपने बच्चों को बाहर पढ़ा रहे हैं और वहाँ से वो बहुत सारी नॉलेज गेन करके वापस अपने ही मुल्क में आके सर्व कर रहे हैं।
जी हाँ।
वरना नॉर्मली तो यही होता है कि बच्चे जो हैं वो बाहर ही शिफ्ट हो जाते हैं।
अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी।
मगर अभी वापस पाकिस्तान आना और पाकिस्तान को एक अच्छा बेहतरीन माहौल देकर साथ चलना, तो ये बड़ा ही एक अच्छा काम है। तो सर आपने जहाँ जंगों का ज़िक्र किया कि आपने उस दौर से भी वक़्त गुजारा है, तो उस दौर के बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आज की जनरेशन उससे अवेयर नहीं है कि पुराने ज़माने के अंदर कितना पेशेंस लेवल था और हम किस तरीके से अपनी लाइफ को लेकर चल रहे थे।
जी जी। एग्जैक्टली।
तो उसका कोई वाक़या या कोई ऐसा ज़िक्र मेंशन करेंगे जो आज आवाम इस वक्त सुन रही है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उस टाइम पर जानना चाहेंगे।
नहीं, बस उस वक्त हमारे बहुत कनात थी, सुकून था, सुकून क़ल्ब था, तो इतनी लालच भी नहीं थी, हवस भी नहीं थी, इतनी करप्शन भी नहीं थी। सच्ची बात जो आजकल करप्शन चल रही है, करप्शन नहीं थी। और मुझे याद है कि मैं अपना ये हम फायर ब्रिगेड व्हीकल्स सप्लाई किया करते थे, तो नाइनटीन सेवेंटी के बाद जब भुट्टो साहब आए और ये आगे आगे उन्हें देखी, तो सारे म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों में या कमेटियों में उन्होंने पैसे दिए, गाड़ियाँ फायर ब्रिगेड व्हीकल लें और फायर स्टेशन अपना बनाएं।
हम्म। हम्म।
उस वक्त तक इससे पहले नहीं थे कहीं भी। तो वो उस ज़माने में जब जाया करता था तो लोग बड़े प्यार से खुलूस से मिलते थे। मैं यहाँ से लेके ठट्टा, हैदराबाद, टंडो अलायार, टंडो आदम, शहदाद कोट, सांघड़, नवाब शाह और सखर, जैकबाबाद, काशमोर, मतलब सब जगह पे मैंने ये गाड़ियाँ सप्लाई की थी। हालात बढ़ते चले गए और फिर ज़ाहिर फिर सियासी बात भी आती है, लेकिन मैं वो बात नहीं करना चाहता। लेकिन फिर रिश्वतों के रेट बढ़ते गए तो और इसके बाद काम कम हुआ और ये वैसे अयाशियाँ फिर ज़्यादा बढ़ गई।
हम्म।
तो अभी भी आप अब अल्हम्दुलिल्लाह कुछ बेहतर है, जब से यहाँ पे आई हैं, अपना बाहर से कंपनी आई हैं, तो उन्हें इस चीज़ का ख़ासा ख्याल रखा है।
हम्म। तो सर आपके आपका फवाद ही आपके साथ इस वेंचर में है या आपके और भी बच्चे आपके साथ?
हाँ माशाअल्लाह एक छोटे हैं से जवाद, वो भी सैनिका यूनिवर्सिटी कनाडा से पढ़ के आए हैं, फायर फाइटिंग का कोर्स करके आए हैं, तो वो भी इनके साथ ही हैं, हम सब साथ ही बैठते हैं।
हम्म। हम्म। तो आप सारे मतलब फैमिली जो है वो एक ही जगह में होती है और एक पूरी एम्पायर एम्पायर चला रही है बेसिकली साथ में।
हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है हमारे सिंध में कि अपना अब पिंडी भी हमारे पास है, लाहौर भी हमारे पास है, कराची भी हमारे पास है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सारी जगह पे बहुत अच्छा है।
तो पूरा पाकिस्तान ही ऑलमोस्ट आप एक थे।
फिर मतलब हम हम जो एक चीज़ मेन रखी वो कि दयानतदारी से काम किया जाए। सच्ची बात, सबसे पहली बात हमने रखी अपने यहाँ कि जो इक्विपमेंट दें वो कम अज़ कम ऐसा हो कि आग बुझा सके, ये ना हो कि सिर्फ कमाई का मकसद हो, क्योंकि मेरे माँ बाप का नाम इसमें है।
बिल्कुल सर, सही बात है, बिल्कुल।
तो मैंने हमेशा कोशिश की है कि हसीन हबीब को मतलब कुछ सदका जारिया रहे उनके लिए।
हसीन है, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जी हाँ, तो ये चीज़ जी।
कितना सवाब का काम है वैसे ही, आपने नाम ही सारा अपने पेरेंट्स के नाम पर रखा हुआ है और उसी को लेके चल रहे हैं, तो उनको भी कितनी खुशी होती होगी ये देखकर।
अल्हम्दुलिल्लाह बस अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। तो एक मेरे बड़े भाई थे जिनके साथ मैंने काम शुरू किया था, तारमान बाड़ी साहब, उनका भी पिछले हफ्ते इंतकाल हो गया दस दिन पहले।
हम्म,
तो अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। हम वो साथ साथ रहे पच्चीस साल। इसके बाद फिर हम उनके बच्चे बड़े, ये बच्चे बड़े, तो फिर अलग अलग हो गए थे नाइनटीन नाइन्टी टू में।
अच्छा। तो अच्छा चलिए मुझे फवाद साहब मुझे एक बात बताएं कि कैसा लगता है क्योंकि आपके फ़ादर इतने मतलब जिन्होंने इतनी मेहनत से इस एम्पायर को बनाया है तो आपको कैसा लगता है कि जब आप उनके लिए काम उनके साथ काम कर रहे होते हैं वहाँ पर सीखने को कितना मिलता है?
जी <clears throat> बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत कुछ सीखने को मिलता है, इनकी मेहनत है। पचास बरस इन लोगों ने, वालिद ने और ताया ने मेहनत की, इस कंपनी को आगे बढ़ाया। हमें तो एक अच्छा ख़ासा प्लेटफॉर्म जब मैं 92 में इदारे में आया तो मिल गया था। उसके बाद फिर इन्होंने ही हमें बाहर भेजा, इंग्लैंड भेजा, यूएस, कनाडा। एक प्रोफेशनल बनने के लिए कि आप जो काम कर रहे हैं आपको उस सब्जेक्ट पे कमांड होनी चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए कि आप कर क्या रहे हैं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप।
कारोबार हमारा मेनली इंडस्ट्रीज़ के साथ, कमर्शियल इदारों के साथ, एविएशन के साथ, फ़ौज के साथ, क्लासिफाइड एटम बम के इदारों के साथ है। हमारा बिज़नेस आम लोगों के साथ मेरा ख्याल है पॉइंट वन परसेंट भी नहीं है।
बहुत कम होगा।
नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट हम इंडस्ट्रीज़ के साथ उनके साथ काम कर रहे हैं।
ज़ाहिर बात है वहाँ पे ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत है अलार्म्स।
जी बिल्कुल, इंडस्ट्री जो पाकिस्तान में काम कर रही है उनको इक्विपमेंट भी चाहिए। फायर ब्रिगेड के ऊपर वो हमने एक पिछले दिनों एक मैंने प्रेजेंटेशन भी तैयार की थी जिसको साइट के साथ और कोरंगी के साथ उनके लोगों को बुला के इंडस्ट्री को प्रेजेंटेशन दी कि जी why not have our own fire suppression system in our building, in our premises. Fire fire brigade is the last line of defence.
That's right.
आप फायर ब्रिगेड पे भरोसा न कीजिए, स्पेशली कराची जैसे शहर में जहां फायर ब्रिगेड सिर्फ दस फ़ीसद शहर को कवर करती है या दस फ़ीसद की अहलियत होते हुए पूरे शहर को कवर करने की कोशिश करती है।
और ज़ाहिर और आजकल जिस तरह हमारी ट्रैफिक है उस तरह से ब्लॉक भी हो जाती है, टाइम पर भी नहीं पहुंच पाती है।
बिल्कुल सब कुछ हादसा हो जाता है और बिल्कुल आखिर में आते हैं। तो जब मैं बता रहा था कि पॉइंट वन परसेंट अगर हम आम लोगों के साथ, घरों के साथ, फैमिलीज़ के साथ राब्ते में हैं बिज़नेस के लिए, लेकिन कोशिश हमारी ये होती है कि कोई भी, जैसे मैं कई टॉक शोज़ किए हैं, लेकिन ज़्यादातर इंफॉर्मेशन मालूमात मैं आम लोगों के लिए देना चाह रहा होता हूँ। मिसाल के तौर पे मैं कुछ सवालात हैं जो हर जगह शेयर करता हूँ और उसका मकसद भी ये होता है कि जिन लोगों को नहीं पता और बेशुमार लोगों को नहीं पता होता, मिसाल के तौर पे कि क्या आपको फायर ब्रिगेड का नंबर मालूम है?
हम्म।
आप बताइए, आपको पता है?
मुझे याद नहीं है।
आपको नहीं पता। यहाँ निन्यानवे फ़ीसद लोगों को नहीं पता। कराची में फायर ब्रिगेड का नंबर, मैं जवाब भी साथ साथ देता जाता हूँ, वन सिक्स है, या पंजाब में के पी के में डबल वन डबल टू है।
हम्म। हम्म।
अब वन सिक्स काम करे ना करे, लेकिन हमें ये पता है कि वन सिक्स पे फायर ब्रिगेड को कॉल किया जाता है।
हम्म।
दूसरा सवाल ये होता है कि आपके घर में आग बुझाने का आला फायर एक्सटिंग्विशर है?
मेरे घर में तो नहीं है।
आपके घर में नहीं है। यही हाल सबका है कि आग बुझाने का आला किसी के घर में नहीं है। अगर आपके घर में आग लग जाती है तो आप क्या करेंगे जब आपके पास एक्सटिंग्विशर ही नहीं है?
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तीसरा सवाल ये है, क्या आपके खुदा ना खास्ता जैसे वालिद साहब ने जिक्र किया कपड़ों में आग लग जाए तो आपने क्या करना है?
कपड़ों
इनको तो मालूम था, क्या आपको मालूम है? जैसे इन्होंने बताया, हमारी सेफ्टी में जो टर्मिनोलॉजी हम यूज़ करते हैं अंग्रेज़ी में उसे कहते हैं स्टॉप ड्रॉप एंड रोल।
हम्म हम्म।
अगर आप खड़े भाग रहे हैं आग लग के तो रुक जाइए और उसके बाद लेट जाइए, ड्रॉप अपने तरफ, और फिर रोल कीजिए ज़मीन के ऊपर।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह रोल करने से आपकी आग बुझ जाएगी, आपकी ऑक्सीजन कट ऑफ हो जाती है।
हाँ।
फिर मैं एक सवाल ये करता हूँ, अगर आपके घर में धुआं भर जाए तो क्या आपको निकलने का तरीक़ा मालूम है?
हम्म। हम्म।
आप बताइए
धुआं भर जाए तो निकलने का तरीका नहीं।
कैसे निकलेंगी आप?
इतना तो नहीं सोचा मैंने।
यही यही सवाल है। अब आप मुझसे कहेंगे कि आप मुझसे मरीख की बातें कर रहे हैं, कौन सी दुनिया की बातें कर रहे हैं?
हाँ। नहीं, आप जो भी बात कर रहे हैं वो बिल्कुल लॉजिकल कर रहे हैं।
जी जी यही
ऑब्वियसली हम जिस रूटीन जिस हाँ, और जिस रूटीन के साथ हमारी लाइफ स्टैंडर्ड्स और चीज़ें चल रही होती हैं, वहाँ पे वेरी ऑनेस्टली स्पीकिंग हम सुनते हैं यहाँ आग लग गई, वहाँ ये हुआ, वो दिन जो होता है ना, वो दिन थोड़ा-सा दिमाग में सोचने का होता है, you know अगर हमारे घर में लग जाएगी तो हम लोगों को भी प्रिवेंटिव मेजर्स रखने चाहिए, मगर the next day when
जी
फिर भूल जाते हैं।
everything goes by तो हम प्रिवेंटिव मेजर्स भूल जाते हैं। This is how जब तक कि कहीं और नहीं देख रहे होते तब तक हमारे जहन में यही चल रहा होता है।
जी बिल्कुल। आ, बात हो रही थी कि धुआं भर जाए तो उसमें धुआं जो है उसका जो it goes always upwards direction, तो आपने उसमें क्रॉल करके ज़मीन के ऊपर, जैसे हम वो फ़ौजियों को देखते हैं या बच्चे हमारे क्रॉल करके नीचे से निकल सकते हैं धुआं भरने की सूरत में।
हाँ। हम्म। हम्म।
फिर एक सवाल आता है किचन सेफ्टी के हवाले से कि
Exactly, what that's the most important.
जी अगर आपके फ्राई पैन में तेल में आग लग जाए तो आप क्या करेंगी, कैसे बुझाएंगी? अब ये सवाल भी लोगों को आता है, लोग क्या करते हैं उस पर पानी डाल देते हैं।
हाँ।
ये एक बहुत बड़ी गलती है। पानी डालने से आग और फैल जाती है तेल पर डालने के लिए।
और फैलती है, एग्जैक्टली।
तो उसको बुझाने के लिए आपको ऑब्वियसली किचन में या तो एक्सटिंग्विशर चाहिए या फायर ब्लैंकेट चाहिए या सैंड चाहिए।
या फैन। हम्म। हाँ।
तो आपके किचन में एक्सटिंग्विशर या ब्लैंकेट होना चाहिए जिससे आप आग बुझा।
सैंड तो actually the thing sand is very common actually.
Ji
Sand तो एक पुराने ज़माने में भी उसका बड़ा इस्तेमाल था कि आग लग गई तो
बिल्कुल।
जी हाँ।
मिट्टी का इस्तेमाल करो, वो एकदम से बुझ जाएगी।
जी जी बिल्कुल सही।
हाँ।
इसी तरह एक सवाल ये है कि
लेकिन सैंड रखना आप पसंद नहीं करेंगी ना,
घर में हाँ,
जी
आप पसंद नहीं करेंगी क्या?
वहाँ पौधे तक भागेंगे हम कुछ निकालें मिट्टी
जी
<laughs> आप सब चीज़ें ख़राब।
शिट्टी। हाँ।
अच्छा, अगर हमारे पावर डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में आग लग जाती है, क्या हम उस पर पानी का इस्तेमाल कर लेंगे?
हम्म। नहीं, वो और ब्लास्ट करेगी।
बिल्कुल भी नहीं कर सकते। वो और नुकसान, यानी जो आग पे पानी डालेगा, बिजली की आग पे, वो ख़ुद ख़तरे में आ जाएगा।
बिल्कुल सही बात है।
तो इसके लिए आपके पास या तो आप बिजली को पीछे से कट ऑफ करेंगी या ऐसा एक्सटिंग्विशर सी ओ टू या ड्राई पाउडर होना चाहिए जिससे आप उस आग को बुझा सकें।
हाँ जी। हम्म।
तो ये पाँच छः सवाल होते हैं। इनको शेयर करने का मकसद भी ये होता है कि ज़िंदगी में अगर मेरे साथ या आपके साथ खुदा ना खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है तो उस सिचुएशन में हमें मालूम होना चाहिए कि हमने धुएँ में कैसे निकलना है, कपड़ों में आग लग जाए तो क्या करना है, किचन में क्या करना है, बिजली की आग पे क्या करना है, फायर ब्रिगेड का नंबर क्या है, एक्सटिंग्विशर हमारे घर में है, हमें इस्तेमाल करना आना चाहिए।
करना आता है नहीं। हाँ।
जी।
सर होता ये है कि ना आपको बताऊँ जिस तरह रोज़मर्रा आप अगर आप बाहर मुल्कों में देखें तो बाहर मुल्कों में इस तरह की फैसिलिटीज़ हर घर में ऑलमोस्ट मौजूद है। वहाँ पे एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से चेकिंग होती है और देखा जाता है कि भाई क्या आपके घर के अंदर इस तरह की चीज़ें मुहैया हैं।
हाँ।
हमारे पास कुछ सिचुएशन इस तरह की प्रॉबेबली हमारे मुल्क में कि अवाम कुछ ऐसी आवाम होगी जिनके घरों में इस तरह की चीज़ें ज़रूर मुहैया होंगी। People who are financially very strong उनके घर में इस तरह की चीज़ें जब वो बनाते होंगे तो वही चीज़ें शायद रखते होंगे। मगर बहुत सारे ऐसे लोग जिनके पास इतनी सारी चीज़ें नहीं हैं मौजूद, वो शायद इतना अफोर्ड नहीं कर पाते इन चीज़ों को घर में लेकर आना। आगे चलकर जो मेरा ख़्याल है जिस तरह से हमारे मुल्क के हालात बेहतर होते जाएंगे, आगे चलकर जब सब चीज़ें स्टेबलाइज़ होंगी तो I think लोग उस तरफ भी थोड़ा रुझान करेंगे। आजकल तो दूसरी इंडस्ट्रीज़ और दूसरी चीज़ों के बारे में जानने का शौक़ ज़्यादा ख़वातीन ही क्योंकि किचन का इस्तेमाल कर रही होती है, ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट मौज़ू है क्योंकि रेस्टोरेंट्स में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर जो ऐसे लोग हैं जिनका कुकिंग के साथ ज़्यादा वक्त काम चल रहा होता है, उसमें थोड़ा सा ध्यान ही ज़रूरी है।
जी, जैसे कल हमारी सेगमेंट पे बात हो रही थी, हम नेक्स्ट सेगमेंट में जाएंगे तो kitchen safety, home safety, industrial safety, इन सब पे बात करेंगे। और आपने बाहर की बात की, बिल्कुल दुरुस्त है, बाहर हर घर के अंदर smoke alarm, fire extinguisher, fire blanket लाजमी है।
exactly.
प्लस उनके स्मोक अलार्म्स को वो रेगुलरली चेक करते हैं।
बिल्कुल।
उनके बच्चों की स्कूल्स में और हर जगह तरबियत होती है, ट्रेनिंग होती है।
बिल्कुल।
पाकिस्तान में भी जिस तरह हम हसीन हबीब काम कर रहे हैं, हमने उन्नीस सौ निन्यानवे में एक इदारा यहाँ fire protection association of Pakistan बनाया, एफ पी ए पी। इस किस्म के इदारे मुहज़्ज़ब माशरों की निशानी होते हैं कि जी आपके पास ऐसी एसोसिएशन हैं। मैं आप हैरान होंगी कि अमेरिका में ये इदारा अठारह सौ छियानवे में बनाया गया था, हमने उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया, यानी हम एक सौ तीन साल ताख़ीर से इसको लेकर आए।
एक सौ
बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, ले आए।
लेकर आए।
मैं अमेरिका में था तो वहाँ बच्चों को ट्रेनिंग देने के लिए एन एफ पी ए ने एक रोबोट बनाया हुआ है। उन्होंने एक स्पार्की के नाम से एक डॉग बनाया हुआ है, चूँकि बच्चे वहाँ कुत्तों के साथ बहुत ज़्यादा फेमिलियर होते हैं, तो वो एक पाँच छः फुट का डॉग जो है, पीछे से आप उस कुत्ते को आप माइक में बोल रहे होते हैं, आवाज़ उसमें से आ रही होती है और रिमोट से उसको आप कंट्रोल कर रहे होते हैं।
हाँ।
तो वहाँ बच्चे जो हैं वो किसी रोबोट की बात को ज़्यादा गौर से सुनते हैं बजाय इंसान की बात सुनने की। ये एक साइकी है बच्चों की जो है।
यस एग्जैक्टली।
तो वहाँ बाहर के मुल्कों में इस हवाले से बहुत तरक्की हुई हुई है। और अभी कुछ अरसे पहले एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, ऑस्ट्रेलिया से एक डॉक्टर साहब पीएचडी आए थे, तो कहने लगे फवाद साहब आप अभी तक यहाँ पाकिस्तान में ये ज़ोर दे रहे होते हैं कि भाई आग बुझाने के हालात कितने ज़रूरी हैं, ये लगा लें, खुदा न खास्ता हादसा हो जाए तो क्या करेंगे।
हाँ।
हम ऑस्ट्रेलिया में ये काम तीस तीस साल कबल कर चुके हैं।
हम्म।
अब तो हम ये सोच रहे होते हैं कि हमारे यहाँ कुछ पार्किंसन के पेशेंट्स हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो फायर अलार्म्स नहीं सुन सकते या रिएक्ट नहीं कर सकते, तो उनके लिए हम क्या करें?
That's right.
तो हम दूसरी दुनिया से ख़ासा पीछे हैं। पड़ोसी मुल्क में हिंदुस्तान में भी इससे बहुत काम हुआ है। पाकिस्तान में कोशिश ये है हमारी कि जिस तरह मैं आपसे बैठ के कारोबार की बात नहीं करते, लेकिन लोगों को शऊर देने की बात करते हैं। तो पचास बरस से हमारी कोशिश यही रही है अल्हम्दुलिल्लाह कि लोगों में शऊर बेदार हो जाए कि आग बुझाने के आलात कितने ज़रूरी हैं।
और किस हद तक आप अपने इस चीज़ में सक्सेसफुल हुए हैं कि लोगों को आपने देखिए, जहाँ आपने इंडस्ट्री जोन की बात की तो वहाँ पर तो ये बहुत ही अहम है, वहाँ पर तो आई थिंक इसको निगलेक्ट करना ही नहीं चाहिए है, क्योंकि सारा नुकसान उनका है, चाहे इंश्योरेंस पर हो या ना हो, क्योंकि वहाँ पे लोग जो काम कर रहे हैं तो वहाँ पर तो समझ में आता है, मगर बाकी के लोगों में जहाँ आप अपनी लेकर चल रहे हैं, उनको समझा रहे हैं, कितने इम्प्लीमेंटेशन हुई है?
जी बिल्कुल। जी अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान में अवेयरनेस बहुत बढ़ गई है। जो मल्टीनेशनल इदारे होते हैं वो तो अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं, अपने एम्प्लॉयीज़ को कहते हैं कि भाई आप अपने घर में आग बुझाने का आला रखें, अपनी गाड़ी के लिए रखें, कंपनी उनको फ्री गिफ्ट कर देती है ताकि ये चीज़ बहुत ज़रूरी समझ के। हम जहाँ लोगों को बता रहे होते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं चूँकि पिछले चौबीस साल से देख रहा हूँ कि अवेयरनेस बहुत बढ़ गई है और हर आदमी कम से कम, हाँ ये ज़रूर है कि पाकिस्तान में एक ऐसा माहौल है कि जी आग बुझाने के आलात मिलते कहाँ हैं, बहुत कम लोगों को पता होता है, या जिनको पता वो कहते हैं अच्छा हसीन हबीब हसीब हसीब, हम कभी स्कूल जाते थे तो हमने ये नाम देखा था, वहाँ से गुजरते थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वही नाम है हसीन हबीब जो पूरे पाकिस्तान में लोगों को आलात भी दे रहा है।
हम्म। हाँ जी।
और हमने इसके लिए अपना एक टेलीफोन नंबर भी डेवलप किया है, triple one safety, triple one seven two three three eight nine, triple one safety पे आप कॉल करें तो पूरे पाकिस्तान का यूनिवर्सल नंबर है। इस पर आपको रिस्पांस मिलेगा और जो चीज़ चाहिए होगी हम घर भी पहुंचा देंगे। हम इसी तरह का अब एक नई कैंपेन में जा रहे हैं कि जी आम लोगों के लिए या तो हम ये बड़े बड़े डिपार्टमेंट स्टोर्स पे सेफ्टी किट्स बनवा के रख दें जिसमें एक्सटिंग्विशर्स और ब्लैंकेट, उसकी भी लॉन्चिंग करने जा रहे हैं, ताकि जो आम लोग हैं, आपने कहा कि ठीक है हमारा
Very good, that's very good. Sir वैसे भी हम चलेंगे ज़रा एक छोटी सी ब्रेक पर, कहीं ना जाइएगा, मेरे साथ रहिएगा। वापस आकर फिर हम इनके साथ डिस्कशन करेंगे कि किस तरीके से हम आम आवाम को घरों के लिए जो है ना इनके प्रिवेंटिव मेजर्स के बारे में बताएं। Welcome back from the break. Ji sir, तो हम बात कर रहे थे फवाद के साथ कि जिस तरह उन्होंने बताया कि कितना मेहनत करके आप लोग माशाल्लाह से आगे बढ़े हैं और लोगों के safety and security point of view के बारे में आप एक बिल्कुल ही अलग सब्जेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, और जहाँ मैं समझती हूँ ये बड़ी ऑनर की बात है हमारे मुल्क में कि इस तरह से इस चीज़ की तरफ भी रुझान दिया जा रहा है, जहाँ पे मैं समझती हूँ कि दस परसेंट हर किसी का एक दिमाग, दस परसेंट भी नहीं पाँच परसेंट जाता होगा इस तरफ रुझान।
जी।
तो सर आप मुझे एक बात बताएं कि इस तवील अरसे के अंदर अचीवमेंट्स आपने क्या देखी अपनी?
अचीवमेंट हमने ये देखी है कि अपना ख़ास से लोगों को शऊर आ गया इस चीज़ का आगाही हो गई है कि हमने फायर एक्सटिंग्विशर लगाने हैं, फायर फाइटिंग इक्विपमेंट का अरेंजमेंट करना है।
हम्म।
और ख़ास लेकिन एक बात मैं बताता चलूँ कि हमारे यहाँ कानून है ऑलरेडी बना हुआ कि जितनी भी नई बिल्डिंग बन रही हैं इनको एनओसी लेना पड़ता है, अगर इक्विपमेंट इनके पास ना हो तो एनओसी नहीं देना चाहिए इनको, पूरा बिल्डिंग में इनको लगाने चाहिए, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता उसमें, नहीं होता उसमें, बिल्कुल नहीं हो रहा है।
हम्म। अच्छा। हाँ। इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है इस चीज़ के ऊपर। तो ये तो वो होना चाहिए कि जब हम कहीं पर रहने जा रहे हों हम ज़रूर इस चीज़ के बारे में बात करें कि क्या यहाँ पे इस तरह की सहूलतें अवेलेबल हैं या नहीं हैं।
जी। हालांकि हम अपने बिल्ड इन बिल्डर्स को बुलाते रहते हैं अपने उसमें भी जो हमारे सेमिनार होते हैं, जो एग्जीबिशन होती हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उन पर असर नहीं होता।
क्या सर ये चीज़ें महंगी होती हैं बहुत ज़्यादा कि वो इसमें ये ऐड नहीं करना चाहते हैं फवाद साहब?
जी नहीं, आग बुझाने के आलात इतने महंगे नहीं हैं। अगर आप बिल्डिंग बना रहे हैं कोई बिल्डर, तो मेरा ख़्याल है पूरी बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट में एक फ़ीसद अगर वो इजाफ़ा कर लें तो आपका बेहतरीन और जदीद सिस्टम बिल्डिंग के अंदर लगाया जा सकता है। और ये खर्च खर्चा नहीं है, एक्सपेंस नहीं है, this is investment, long term investment.
हम्म।
अगर आप किसी भी आग बुझाने के आलात या सिस्टम्स को अपनी बिल्डिंग में लगाएंगे और कल को कोई हादसा हो जाता है तो उस उसमें वही सिस्टम या इक्विपमेंट काम करेगा और लोगों की जानें बच सकती हैं।
हम्म। बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये चीज़ों का होना वैसे वाकई में लाज़मी है। हमारे पास अमूमन I think बड़ी-बड़ी जो बिल्डिंग्स हैं वहाँ पर तो इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं। कुछ ऐसी जगहें हैं, कुछ नहीं काफ़ी सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे ऐसी चीज़ें। तो क्या आपने कभी सोशलाइट्स बहुत सारे लोगों को गैदर करके, जैसे आप बता रहे हैं कि आप ऐसे सेमिनार्स करते हैं, वहाँ पे लोगों को एजुकेट करते हैं, वो सेमिनार्स उसको आम आवाम जो है हमारी, जैसे हम आज तो हम मौज़ू पे बात कर रहे हैं, उसके अलावा और कोई बाहर निकल कर लोगों तक इस तरह की नॉलेज फ़राहम की गई है?
जी हाँ।
जी, जैसे अ, मैंने अर्ज़ किया कि जितने टॉक शोज़ होते हैं हम उसमें ये बुनियादी बातें हम
जी हाँ।
वो तो सर हम हर टॉक शो में
रखते हैं बिल्कुल।
हाँ
बैठकर बहुत सारी बातें करते हैं, बहुत सारी डिस्कशंस करते हैं, एक दफ़ा सुनते हैं, उसके बाद थोड़ी देर के लिए सोचते हैं, फिर शाम तक भूल जाते हैं।
जी जी हमने अपना ट्रेनिंग सेंटर बनाया हुआ है।
हम्म।
उस ट्रेनिंग सेंटर में फायर फाइटिंग ट्रेनिंग एक इज़ाफ़ी काबिलियत है जो ज़िंदगी में कभी किसी वक्त आपको अपनी जान या किसी और की जान बचाने में मदद दे सकती है।
तो आप लोगों के अलावा जैसे हसीना और हबीब जैसे आपकी एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसी तरह इस तरह की बहुत सारी और भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि फायर के ऊपर काम कर रही हैं।
जी।
जी हाँ, लेकिन इतने वसी पैमाने पे नहीं अभी तक हुई कोई भी, जितना
जी हाँ, बिल्कुल है।
मतलब इतना ज़्यादा कंपटीशन इतना बड़ा नहीं है।
हमारा कंपटीशन तो अपनी जगह रहा, लेकिन उनके आइटम्स जितनी हमारे पास रेंज है किसी के पास है नहीं।
हाँ जी, तो वही जानना चाहिए थी कि जो आपके पास
हाँ।
जी।
रेंज है इस वक्त, यानी कि सबसे ज़्यादा रेंज आपके पास इस वक्त मुहैया हुई हुई है।
जी अल्हम्दुलिल्लाह।
तो सर मुझे बात बताएं, जैसे अभी हमारे पास पिछले साल का इंसिडेंस हुआ था एयरपोर्ट वाला भी, तो उस पर भी कितनी आग लग गई थी, हमारे सारे फ्रीजिंग की जगहों को आग लग गई जहाँ से हमारा सारा सामान बाहर
जी।
जी।
से आता है वहाँ पे जाता है, तो उसकी प्रिवेंटिव मेजर्स के लिए क्या आपकी सारी अज्जाओं का इस्तेमाल किया गया था?
जी बिल्कुल एयरपोर्ट के ऊपर जो भी इंतज़ाम होते हैं सिविल एविएशन बड़े अच्छे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करती है उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता।
Exactly aviation. हम्म।
और हम जैसे आप अचीवमेंट्स की बात कर रही थी तो पचास साल में हमने आ, कोशिश यही की है ज़्यादा सेमिनार्स और प्रोग्राम्स करके लोगों को इस हवाले से शऊर दिया जाए। कुछ हमें अवार्ड्स भी मिले कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस अवार्ड मिला प्लाटिनियम डिस्ट्रीब्यूटरशिप अवार्ड थाईलैंड में हमें दो अवार्ड मिले। आ, हमारी कंपनी आईएसओ सर्टिफाइड है। हमने अपने एसएपी इम्प्लीमेंट किया हुआ है अपनी कंपनी में। आ, हमें हमारी कंपनी पे एक रिसर्च स्टडी की गई है जो आईबीए यानी आईबीए जैसे इंस्टीट्यूट ने की है स्टूडेंट्स नहीं फैकल्टी ने की है fifty years in fire protection के नाम से।
अच्छा।
वो केस स्टडी जो है बाहर भी जाएगी और पाकिस्तान में भी स्टूडेंट्स को पढ़ने का मौका मिलेगा कि पचास बरस में हसीन हबीब ने किया क्या है। कोई हमसे पूछता है आप करते क्या? हम कहते हैं सिर्फ आग बुझाते हैं। इस मुल्क में बहुत आग लगी हुई है।
हम्म।
कोशिश हमारी ये है कि हम अपना शेयर अपना हिस्सा इसमें डाल के जी जी बिल्कुल।
कंट्रीब्यूशन करें ताकि हम उस चीज़ के ऊपर जो है ना।
और लोग कहते हैं कि जी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा काम है आग बुझाने का काम है। अभी मेरी आईबीए के जो डीन हैं इशरत हुसैन साहब से एक दिन मुलाकात हुई उन्होंने पूछा क्या कर रहे हैं? हमने कहा जी पचास साल से आग बुझा रहे हैं। मैं यही कहता हूँ।
हम्म। हाँ हाँ।
कहने लगे पचास साल से आग बुझा रहे हैं कोई बात तो होगी आप में जो पचास साल से आग बुझा रहे हैं। मैं अपने बच्चों को यही कहता हूँ कि शॉर्टकट्स मत लगाओ धड़ाम से गिर पड़ोगे।
एग्जैक्टली।
आहिस्ता आहिस्ता चलो अपनी बुनियाद मजबूत करके चलो ताकि लॉन्ग लॉन्ग टर्म के ऊपर काम कर सको।
यही यही चीज़ जो थी ना कल मैंने फवाद बारी साहब से यही बात की थी कि मैं ये चाहती हूँ कि आप लोगों को देखकर जो है ना वो तमाम लोग जो इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं एक तो हमारे पास ना वो शॉर्टकट का रास्ता बहुत हो गया है और हर कोई समझता है कि हम उस पैमाने तक जो है ना एक शॉर्टकट से निकलते हैं।
बहुत हो गया।
तो मेहनत के बारे में आप कुछ बताएं कि मेहनत क्या चीज़ है और वो बेईमानियाँ हम रास्ते में देखते हैं आती हैं सब चीज़ें आती हैं मगर जो मेहनत करने वाला इंसान होता है एक अल्लाह के रास्ते पर चलने वाला कि भाई नहीं ईमानदारी से एक चीज़ करके चलना है वो अपनी सक्सेस को कहाँ देखता है?
नहीं, हमने दो चीज़ें रखी हैं अपने पास, एक तो honesty is the best policy, इस पे अमल हमेशा किया, और दूसरे खूबसूरत खूब से खूबसूरत तलाश, यानी जो भी अच्छा इक्विपमेंट आपको बाहर से ऑफर ऑफर हुई है वो फ़ौरन हम उस पर स्टडी करते हैं, उसको मंगवाते हैं और इंट्रोड्यूस कराते हैं।
hmm Yes. हम्म हम्म मिलता है अच्छी से अच्छी चीज़ लेकर आते हम्म।
तो जी हाँ,
ये तो सबसे बेहतरीन चीज़ है ना सर कि अच्छी सी चीज़ अच्छी लेकर आना अपनी ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन को एक बेहतर तरीके से लेकर चलना।
एग्जैक्टली। तो इसे हर मतलब ख़ास तौर पे हम लोग अटेंड करते रहते हैं जितनी भी दुनिया में होती है एग्जीबिशंस वगैरह बाहर की, उसमें अक्सर जो बड़ा यूनिट होता है वो अपना जर्मन में
हम्म
इंटरशूट से
इंटरशूट, तो उसमें भी हम तकरीबन हर, हर दफ़ा ही जा रहे हैं।
हम्म।
उसमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, बहुत से लोगों से मिलने को होता है।
कॉन्फ्रेंसेस में सेमिनार्स में ऑब्वियसली आप लोगों की भी तो होती हैं बाहर मुल्कों के अंदर जहाँ पे नई चीज़ें ईजाद होकर आ रही होती हैं जो कि प्रॉबेबली पहले मैसिव डोज का इस्तेमाल होता होगा अब कम डोजेज का इस्तेमाल होता होगा मतलब इक्विपमेंट बड़े से छोटे साइज़ के आना शुरू हो गए होंगे।
हाँ एग्जैक्टली हाँ बहुत से ऐसे जैसे आजकल जो पहले हेलोट्रॉन आया था अब इसके बाद एच एस वी आया है।
हाँ।
वो एक छोटा सा एक एक के जी का एक्सटिंग्विशर है वो ऑलमोस्ट काम करता है सात के जी सी ओ टू के बराबर के।
अच्छा तो दैट्स वेरी गुड.
तो वो, वो सात के जी के सी ओ टू का मतलब ये तकरीबन बीस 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 किलो बाईस किलो।
That heavy
और this is only two and half kilo.
exactly. अच्छा वो दैट्स वेरी गुड तो इतना आसान है पहले इतना मुश्किल उठाना अब इतना इजी हो गया है सब चीज़ों को लेकर चलना।
हाँ। जी हाँ। मतलब इसमें हाँ खासी टेक्नोलॉजी आ रही है इसमें नई नई। इस तरह फोम इक्विपमेंट में जो है बहुत सारी चीज़ें नई आ गई हैं। उसमें फोम मॉनिटर वगैरह वो ये ज़्यादा बेहतर बात बता सकेंगे। ये हाँ।
हाँ वो यही होता है ना कि ऑब्वियसली बच्चे भी थोड़ा और मॉडिफाइड फॉर्म की तरफ चले गए हैं।
हाँ मतलब ये ज़्यादा जी हाँ।
जी
जिस तरह से जिस तरह से मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर्स, ऐप्स और ये सब चीज़ें चेंज होती जाती हैं उसी तरीके से जो है ना वो हमारी टेक्नोलॉजीज़ भी चेंज हो रही हैं शुरू हो जाती है।
जी हाँ एग्जैक्टली
तो फवाद साहब मुझे बात बताएं कि जहाँ हमने बात की पचास साल is a long tenure I mean एक वक्त लगा होगा वहाँ से आते हुए इस तक यहाँ तक पहुँचने में आपको हर्डल्स का भी सामना करने को मिला होगा तो क्या हर्डल्स आपको सामना मिली?
बिल्कुल मिलती हैं हर्डल्स और हमने जैसा कि वालिद साहब ने कहा कि honesty is the best policy. हमने अपने इदारे में आपने ये सवाल किया था कि आपके कंपेटिटर्स भी होंगे, बिल्कुल हैं।
हम्म वही होता है ना सर हम यही जानना चाहते हैं कि how are you different from others?
जी Ji how we are different. हमारा ऑनेस्टी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। जब जैसे आप पूछ रही हैं हमारी जो केस स्टडी का इंटरव्यू आईबीए वाले कर रहे थे तो मेरे साथ एक घंटे बात करते रहे, फिर सर को बुलाया, सर से पाँच मिनट बात की तो सर ने भी ये सच्चाई और दयानतदारी की बातें की तो कहने लगी वो डॉक्टर साहब के अभी फवाद साहब यही बातें कर रहे थे, अभी आप भी यही बातें कर रहे हैं कि जी सच्चाई ईमानदारी। तो मुझे ये बताइए, मैं तो अपने बच्चों को जब पढ़ाती हूँ तो कहते हैं मैडम सच्चाई ईमानदारी का दौर गया, अब तो ट्रिक्स का दौर है।
Hmm
तो खैर Very sad, very sad.
that is sad. Yes.
ये दौर सच्चाई ईमानदारी का है। आपने अभी ऐसे वीकेंड प्रोग्राम है, मुल्की हालात देखें, आर्मी चीफ के एक्शंस देखें करप्शन के हवाले से।
Hmm
हमें अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक बड़ा ओपनली कहता हूँ, in business we are most of the times not fit for the society. किस तरह? We don't do under invoicing. हम इंपोर्ट करते हैं, हम पूरी कीमत के ऊपर माल मंगवाते हैं ताकि गवर्नमेंट को पूरे पैसे मिलें, हम ना पैसे बचाएं ना किसी को ब्राइब दें।
और हमें खुशी है कि हमारी ही रेट्स बेस बना के दूसरे डॉक्यूमेंट्स क्लियर किए जाते हैं दूसरी फर्मों के।
बिल्कुल सही बात है।
ये भी हमें खुशी की बात है।
इसी तरह जब हम किसी प्रोजेक्ट में जा रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोग इन्वॉल्व हैं जो हमसे एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं, पैसे दे रहे हैं, we don't pay, we just get out from the project.
hmm
कि हम अगर इस तरह के मामलात में we don't want to indulge, हम जाना ही नहीं चाहते कि जहाँ पैसों की डिमांड है, नो वे, हम नहीं करते।
हम्म
फिर इसी तरह हमारा जो बहुत सारा इक्विपमेंट है, इसमें ड्राई केमिकल पाउडर, कुछ लोग आ, हर एक नहीं छोटे जी
हर किसी की कोटेशंस और चीज़ें अलग आती हैं।
हम्म।
कुछ लोग उसको रीयूज़ करते हैं पुराने पाउडर्स यूज़ करते हैं।
एग्जैक्ट यस।
We don't want to compromise on this.
जैसे मैं एक बात इनकी बात काट रहा हूँ, एक बात और बता दूँ जो आपने कहा था कि मैं हमारे यहाँ तकरीबन तकरीबन जो पचास मुलाजिमीन जो निकले हमारे गए अब छोड़ के, उन्हें अपनी फर्में खोली, अपनी फर्में खोली हुई हैं, वो भी फर्में
उन्होंने अपनी फर्म्स खोल ली हैं। इतना आपसे सीख कर गए हैं कि उन्होंने जाकर जो है।
अल्हम्दुलिल्लाह जी हाँ।
जी
अच्छा वैसे इस पर एक बात और करनी थी, जहाँ आपने फर्म्स के ऑर्गेनाइज, सर हमारे मुल्क के अंदर बहुत बेरोज़गारी भी हुई हुई है, लोग अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट से पढ़ने के बावजूद भी, देखो जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ तो उनके फाइनल ईयर में जाते ही उनको जॉब्स की हायरिंग मिलना शुरू हो जाती है, मगर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन लोगों को जॉब्स नहीं मिल रही होती। आजकल हम देख रहे होते हैं अच्छी जगहों से निकलने के बावजूद भी उनको नौकरियाँ नहीं मिल रही हैं। तो क्या आप लोगों के पास इस तरह की जॉब्स अवेलेबल होती हैं, रिक्रूटमेंट एंड हायरिंग हो रही होती है जिसमें आप लोगों को हायर करते हैं, किस बेसिस के ऊपर कर रहे होते हैं, वो भी ज़रा आप लोगों को बताएं। ये तो सब जानना चाह रहे हैं, हो सकता है कोई ज्वाइन भी करना चाह रहा हो।
जी बिल्कुल आ, हमारी वेबसाइट के ऊपर जो जॉब्स अवेलेबल होती हैं हसीन हबीब डॉट कॉम पे वो एडवर्टाइज़ होती हैं। अगर आप उस शोबे के आदमी हैं तो अपनी सीवी सबमिट कीजिए। हमारा jobs at Haseen Habib dot com हमारा ईमेल एड्रेस है उसके ऊपर। इसके अलावा हमारे यहाँ बुनियाद यही है कि जी आदमी को जहाँ तालीम है वहाँ उसका विजन ठीक होना चाहिए, उसको शॉर्टकट्स में नहीं जाना चाहिए, उसको ईमानदारी और मेहनत पे
सर वो आप मुझे एक बात बताएं, जब मैं इतने सारे लोगों से मिलती हूँ जो पढ़े लिखे भी हैं, बहुत दूसरी जगहों से भी हैं, कहीं पर जॉब कर रहे हैं वहाँ से हट गए हैं, बहुत सारे सर जिन लोगों को
जी
हाँ।
मैं जानती तक नहीं हूँ वो लोग मुझे पूछ रहे होते हैं कि कहीं आप पता कर सकती हैं या क्या, तो मुझे बहुत दुख होता है देखकर कि मैं मैं ये चाह रही थी कि मैंने कहा कि जो भी मिलता है मैं सबको यही बोलती हूँ कि मैंने कहा आप लोग प्लीज़ सब लोग इतना मेहनत करके आगे निकले हैं, ऐसे लोग जो वाकई में आपकी तरफ आना चाहते हैं उनको थोड़ा रुझान दीजिए और ऐसे लोगों को अपने पास ज़रूर रखें।
मेहनत करने वाले लोगों की
और शॉर्टकट में लोग इसी वजह से जाना शुरू होता है क्योंकि बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा हो गई है। आज से हफ्ता पहले हम ए डी I जी साहब ट्रैफिक पुलिस से यही बात मैं कर रही थी कि मैंने कहा आप लोगों की भी पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर नौकरियाँ आती तो मेहरबानी करके जो है ना उसको ओपन करें, मेरिट पे लोगों को लें, क्योंकि लोग जो है वो बेरोज़गारी की वजह से ही थोड़ा सा ट्रिक्स, जहाँ ट्रिक्स की बात आती है वहाँ तो अच्छे अच्छे लोग, बड़े लोग अपने दिमाग के दूसरे हिस्सों को इस्तेमाल करके जो है ना वो ट्रिक्स, मगर ये नहीं सोच रहे होते कि वो जो ट्रिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं वो आगे जाके उनके लिए ही नुकसानदेह होती है। Evil mind is always a evil mind.
बिल्कुल सही कह रही हैं आप। आ, हमारे यहाँ मेहनत करने वालों की बड़ी कदर है, जो ईमानदारी से काम करना चाहते हैं, जो शॉर्टकट्स नहीं चाहते, जिनके साथ डेडिकेशन डिवोशन है।
आपके साथ तो आपके फादर की फील्ड थी ना, तो एक तो आपको तो समझे बना बनाया घर मिला है, इजंट it true sir?
जी बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं
इनको तो बना बनाया घर मिला है क्योंकि आपको आपके फादर की मेहनत मिली है जो आप
सही अल्हम्दुलिल्लाह।
जी, that's correct.
लेकर साथ चल रहे हैं और उसी का नाम लेकर चल रहे हैं। मगर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ख़ुद से लेकर चल रहे हैं, डिफरेंट फील्ड्स में हैं, कोई और किसी फादर कुछ और कर रहा हो, मदर कुछ और कर रही हो, बच्चे कुछ और कर रहे हो, परसेंटेज ना मिलने की वजह से किसी और डिपार्टमेंट में उनको किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में उन्हें दाखिला मिला हो।
हाँ।
आप तो बिल्कुल ही समझे इन हाउस गए हैं डायरेक्ट।
जी जी बिल्कुल।
नहीं एक्चुअली मैं अपने स्टाफ से अक्सर कहता हूँ कि देखो भाई मुझे तुम्हारी सूरतों से प्यार नहीं है तुम्हारे काम से प्यार है।
हाँ। बिल्कुल।
तो मैं अक्सर उनको ये कहा करता हूँ। लेकिन अच्छे इन्होंने जो मेहनत की है ना वो बहुत ज़्यादा की है हमसे भी हमसे भी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं।
हम्म। सर क्योंकि वो नई जनरेशन को लेकर आए हैं, अब जब हम नए, जैसे I don't want to name the brands, बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो आज से पंद्रह पंद्रह साल बीस साल पहले जो कपड़े बनाते थे, ये सब चीज़ें, अब जब उनके बच्चे उस ब्रांड्स को उन्होंने ज्वाइन किया, everything has changed, everything has changed.
हाँ जी हाँ। हाँ। change हाँ।
जिद्दत पैदा करना बहुत ज़रूरी है, वक्त के साथ चलना बहुत ज़रूरी है।
Yes,
अगर आप वक्त के साथ नहीं चलेंगे तो पीछे रह जाएंगे।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो यही आ, हमारी भी कोशिश है। We are going to construct our new building in DHA, जो हमारा एक सेंट्रलाइज हसीन हबीब हाउस है, और वो इंशाअल्लाह 2016 के आखिर में हम वहाँ शिफ्ट हो जाएंगे। इसके अलावा हमारी मुख्तलिफ़ हमने डिपार्टमेंट्स बना दी हैं, उसमें एचआर है, एडमिनिस्ट्रेशन है।
इंशाअल्लाह।
एक हमने और भी बताया आपको कि हमने हसीन हबीब फाउंडेशन ट्रस्ट भी बना दिया।
Very good, that is nice. तो वही वो एक बात ज़रूरी थी सर कि आपने जो ये ट्रस्ट बनाया है उसमें आप कौन लोगों की मदद कर रहे हैं कि जो लोग गरीब हैं, जिनके घरों में आप ये सहूलतें मुहैया करना चाहते हैं, किस हिसाब से कर रहे हैं?
जी जी।
देखिए, चैरिटी, मैंने अपने वालिद से जो कुछ सीखा होगा, लेकिन चैरिटी ज़रूर इनसे सीखी है।
यस यस, वो बोल रहे थे कि सदका जारिया।
इन्होंने हमेशा यही यही कहा कि ज़कात तो फ़र्ज़ है हमारे ऊपर, लेकिन ज़कात के अलावा अतियात, डोनेशन, सदक़ात वो बहुत ज़रूरी हैं।
बिल्कुल।
बहुत सारे लोग हैं जो ज़कात में नहीं आते, गैर मुस्लिम हैं या और दूसरे मामलात में ज़कात नहीं होती, तो हम अपने ज़कात के साथ डोनेशंस भी कर रहे थे। पिछले कई बरसों से सिलसिला चल रहा था।
हम्म।
हमने अल्हम्दुलिल्लाह अब एक फ़ाउंडेशन बना दी है। उस फाउंडेशन में सबसे पहले बच्चों की एजुकेशन, बहुत सारे बच्चे हैं जो उसमें तालीम हासिल कर रहे हैं, बहुत सारी बच्चियों की शादियाँ।
हम्म।
उनकी फ़ीसें हम अदा कर रहे हैं, उनके यूनिफॉर्म हम देते हैं, उनकी किताबें हम देते
तो वहाँ तक पहुँचने का क्या ज़रिया है सर? आप लोगों की, आपके वही वेब पेज के ज़रिए वो लोग वहाँ पर आपको
जी
हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
देखें और लोकेट करें और
जी, हसीन हबीब की वेबसाइट पे हसीन हबीब फाउंडेशन ट्रस्ट का आइकॉन है, उसको आप क्लिक करें, उसमें डिटेल आपको मिल जाएगी, आप राब्ता कीजिए। बच्चों की तालीम है, कुछ बच्चों की शादियां हैं, उनके शादी के जहेज़ और दावत के जो खानों के हिसाब किताब है वो हैं। इसके अलावा कुछ लोगों को हमने अल्हम्दुलिल्लाह घर दिए हैं।
माशाल्लाह।
बहुत सारे बीमारों का इलाज चलता है। कुछ लोगों के महीने बंदे में अल्लाह का शुक्र है उनको अब यहाँ आना नहीं पड़ता, हमने उन सबको कार्ड्स दे दिए हैं। बैंक जाएं, किसी की इज़्ज़त नफ्स मजरूह ना हो, जाके बैंक से डेबिट कार्ड मिल गए हैं, हर महीने उनको पैसा बैंक से ऑटो
बैंक के।
माशाल्लाह।
एटीएम मशीन से मिल जाता है।
माशाल्लाह।
इसके अलावा जो बहुत से इदारे, बड़े इदारे जो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, मैं नाम भी लूँगा, एस I U T है, इंडस हॉस्पिटल है, खान बहबूद, इनकी हम इनके साथ मुसलसल राब्ते में हैं, इनको भी सपोर्ट कर रहे होते हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है काम तो
उन इदारों को उन इदारों को तो वैसे भी बहुत जगह से फंडिंग मिल रही होगी सर, आप लोगों को कुछ ऐसे भी इदारे फिर भी ज़रूरत हो जाती है।
देखिए उनको फिर भी ज़रूरत होती है ना फिर भी ज़रूरत फिर भी ज़रूरत जी हाँ।
एंड ऑफ द डे इतनी ज़्यादा, अब तो वैसे भी हीट स्ट्रोक के ऊपर भी बहुत काम हो रहा है कि इस वक्त जो है ना वो उसको देखा जा रहा है कि जिस तरह से हमारे पास गर्मी हो रही है तो इस पर भी थोड़ा सा कीजिए, थोड़ी आवाम के लिए कुछ कूलर्स वगैरह बाहर लगवा दें, वाटर के इस तरह की चीज़ों का थोड़ा काम।
हाँ अब तो बहुत कर हाँ नहीं अच्छा आइडिया
जी
जहाँ पे लोग रोड्स पर जहाँ पे बस स्टैंड्स लगे हुए हैं वहाँ पे वाटर कूलर्स लगवा देने चाहिए आप लोगों को।
है। लेकिन गायब हो जाते हैं ना।
सर तो ऐसा परमानेंट कुछ मेटल के लगा देना कि वो उखाड़ कर भी कोई ना ले जा सके।
जी आप सही कह रही हैं।
प्लास्टिक के क्यों रखने हैं, परमानेंट चीज़ टैंक टाइप चीज़ रख दें जिसमें खोला और पानी, मगर ये सब चीज़ें करें सर, ये बहुत ज़रूरी हैं।
हाँ।
जो गरीब आवाम होती है हमारी, जो एक जगह से दूसरी जगह काम करने के लिए जा रही है, हमारे अगर साइट्स पर इस तरह की चीज़ें मौजूद हो तो सोचिए पानी की कितनी आपको मालूम है सवाब है।
जी हाँ जी बिल्कुल।
कहते हैं अगर आपके पड़ोस के अंदर घर बन रहा हो तो वहाँ पर भी आप जाएँ, अगर उनके मज़दूर भी आ रहे हो और पानी मांगे तो आप ज़रूर दें, उसका इतना सवाब है। तो ये बहुत सवाब, मैं खुद इस पर काम करती हूँ, लोगों को जो है ना इस चीज़ों की मदद कर रही होती हूँ।
नहीं बहुत अच्छा है। हम वैसे हम लोग भी बहुत कोशिश करते हैं चीज़ें करते रहें। बाज़ जगह पे हमने कूलर्स लगाए हुए हैं पानी के, वहाँ से लोग पानी पीते रहते हैं, आते रहते हैं।
हम्म, चलें।
आ, आपका आइडिया बहुत अच्छा है।
मैं अगर मैं एक बता जैसे there some some of the areas in the city जहाँ अगर आप थोड़ा सा देखें, थोड़ा सा समझे कि एक हंड्रेड मीटर या टू हंड्रेड मीटर्स के फासले पर भी लगा दें, चलिए थ्री हंड्रेड भी लगा दें मीटर के फासले पे, जहाँ आप समझते हैं वो आवाम सबसे ज़्यादा वहाँ पे काम कर रही है, वहाँ से उनका आना जाना और ख़ास करके बस स्टैंड्स वाले एरियाज़ हैं, तो सर कितना सवाब मिलेगा।
हाँ हाँ।
आपके नाम से आपकी अम्मी अब्बू का सदका जारिया है, सोचें बिल्कुल उनके नाम से ही जा रहा हो तो सदका जारिया है।
सही है। नहीं आप सही कह रहे हैं बिल्कुल।
डॉक्टर तानिया बहुत अच्छा मशवरा है
अच्छा है, बहुत अच्छा है।
Thank you very much.
और इसको इंशाअल्लाह ज़रूर इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि लोगों को फ़ायदा हो इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह।
बिल्कुल, thank you so much sir, thank you so much कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त हमारे प्रोग्राम के दिया लिए दिया।
बहुत बहुत अच्छा आइडिया।
उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा और तमाम लोग जो इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन्होंने फ़ायर के हवाले से जाना होगा कि अगर खुदा न ख्वास्ता आग लग जाती है आप ही के कपड़ों के अंदर तो आपको रोल करना चाहिए और आपको ये सोचना चाहिए कि कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स हमें हमारे घर में रखना चाहिए, ख़ास करके वो ख़वातीन जो घर के अंदर मुसलसल कुकिंग कर रही होती हैं। और वाकई में ऐसा मेरे साथ भी हुआ था कि तवे में जो है ना वो अगर आग फायर एकदम हाई हो जाती है उस टाइम पर हमने सैंड वैंड तो नहीं डाली, एकदम से तवा जो है वो दूसरी तरफ करके रख देते हैं। मगर ये होता है कि इन चीज़ों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। Till then doctor Tania signs off, अगले हफ्ते मिलते हैं एक नए गेस्ट के साथ। खुदा हाफिज़।